गुद्मोरिंग स्टुडेंट्स, होप यू आर वेल, तुड़े आई स्टार्ट नेक्स चैप्टर ओफ एवी एस, आर फूट, चैप्टर नुम्बर फाइब, येस पेटा, आर फूट, जो आप खाना खाते हो, हम उसके बारे में सारे डिटेल पढ़ेंगे, उसके अंदर अ बनाने के तरीके, यानि कौन-कौन सी विदिया, मैथड क्या होता है, विदिया, तो उनको बनाने के कौन-कौन सी विदिया हम एपलाई करेंगे, जो हम खाना बना रहे हैं, और कुकिंग एपलाइंसे जो हम चीजे यूज करते हैं, बरतन जो यूज करते हैं, फ्यूल कौन जीने के लिए आपको चाहिए? Food चाहिए. Food give us nutrients and energy. Food हमें क्या देता है? Food से हमें क्या मिलता है? Nut ganzen importance. Nutrient क्या होते हैं? पोशक्षत्त्व. Nutrient क्या होते हैं? हमारे पोशक्षत्व. जैसे अभी आपको पता नहीं है कि इसके nutrients में क्या कैची जाती है मैं थोड़ा सा आपको हिंट देती हूँ जैसे आप butter खाते हो तो वो क्या है एक यानी fat अब आप wheat खाते हो तो वो क्या है आपका carbohydrate protein में अगर आप suppose करो milk पी रहे हो या आप egg खाते हो तो उसके अंदर क्या होता है protein होता है बेटा जो की हमें क्या दे रहे है energy देते हैं there are different types and sources of food food के बेटा different types होती है और क्या होते हैं sources sources का मतलब स्त्रोध होते हैं next आता है आपका topic देखो यह आपको homework है यह आपका आज का तो आपको यह proper करना है next video में on a Monday I discuss this quiz now we start method of cooking method of cooking क्या है और first आपको एक थोड़ा सा clue दे रखा है अब उसके detail हम read करते हैं observe the two pictures given here दो pictures दे रखी हैं आपके सामने discuss the difference between the food items in a picture 1 हम इसके बारे में और picture 2 इसके बारे में अब आप देखो आपके सामने ये दो pictures हैं आप इन दोनो pictures के बारे में क्या बता होगे आप में इस picture को first picture को देखके आप क्या कहोगे vegetables है ठीक है ये क्या कहोगे आप food कहोगे या आप rice या चौमन जो भी है आपके sorry rice है और ये क्या है fish है तो ये क्या है पका हुआ बोजन है और ये क्या है raw कच्चा बोजन vegetables है ठीक है तो अब इन ही में हम आगे read करते हैं most fruit most fruits are eaten raw अब कुछ एक जो fruit होते हैं वो क्या खाते हैं कच्चे खाते हैं but only a few vegetables few vegetables means कुछ ही vegetables such as a cucumber this is your cucumber tomato, carrot, radish और cabbage क्या होती है पत्ता गोबी अब आपको cucumber पता चल गया होगा वो क्या होता है खीरा tomato, tomato, carrot, गाजर, radish, मूली और cabbage जो बच गया वो क्या होती है पत्ता गोबी ठीक है ये दिखा रखी this is your cabbage अब ये सारी चीजे क्या है हमारी ये जो vegetables है ये है raw जिसको हम कच्छा खा सकते हैं ठीक है next आता है आपका page the food that must be cooked before eating include grains, grains क्या होते है अनाज pulses क्या होती है दाल fish, meat and a vegetable such as a potato, cauliflower and a beans beans क्या होते हैं राजमा बोलते हैं the food that must be cooked अब हम वो जो खाना खाते है उसको हम खाने से पहले, यानि eating खाने से पहले हम क्या करते हैं उसको cooked करते हैं पकाते हैं, जैसे आपका green हो गया अब आपकी ममी के आपके लिए चपाती बनाती है तो क्या आटा वैसे ही दे देती है चपाती उसको गुनते हैं फिर उसको तवे पे उस आटे को बेल के और आपके सामने ममा चपाती गरम करके देती है पलसेज हैं दाल को बॉयल करते हैं फिश को भी पकाते हैं मीट वेजीटेबल अब जैसे राइस ग्रेंड बीन्स फेश एंड पोटेटो ठीक है अब जब आप किसी भी खाने को पकाते हो बेटा तो आपके आधे से ज़्यादा क्या होते हैं जर्म्स यानि उसमें से जर्म्स मर जाते हैं किल का मतलब मरना मेक फूड और जिससे खाना क्या बन जाता है आपका सॉफ्ट बनता है और आपको असानी से आप उसे क्या कर सकते हो डाइजेस्ट कर सकते हो कोक्ड फूड आलसो टेस्ट एंड़ स्मेल गुड अब कोक्ड फूड पका हुआ भूजन जो होता है वो कैसा होता है टेस्टी होता है और क्या होता है उसमें से स्मेल आती है अब नेक्स्ट अना मंडे आपके यह डिफरेंट मेथर्ड्स ऑफ कुकिंग है फाइरिंग बॉ